नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर आईपी यूनिवर्सिटी ने एक अपडेट दी है आप लोगों की एग्जाम से रिलेटेड। वो अपडेट क्या है आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट लॉस के। सर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ये जो वीडियो होने वाली है उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो भी बच्चों की बैक आ रखी थी पिछले किसी भी सेमेस्टर के अंदर, वो इस बार एग्जाम देने वाले हैं। मतलब अगर आप लोगों की किसी भी पिछले इवन सेमेस्टर में बैक आ रखी थी, जैसे कि सेकंड सेमेस्टर में या फिर फोर्थ सेमेस्टर में बैक आ रखी थी या सिक्स सेमेस्टर में आ रखी थी और अब आपका एट्थ सेमेस्टर और आप लोगों का एग्जाम देना है, या फिर आप लोगों की सेकंड में आई थी और आप लोगों का फोर्थ सेमेस्टर अब आप लोगों को एग्जाम देना है, या कोई भी आप लोगों का ऐसा एग्जाम छूट गया था जो कि सेकंड, फोर्थ, सिक्स्थ या फिर एट्थ सेमेस्टर का था जिसको अब आप लोग देना चाहते हो, तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आईपी यूनिवर्सिटी ने निकाली है। इसके लिए मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई थी जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि आईपी यूनिवर्सिटी ने आरसी के रिगार्डिंग नोटिस निकाल दिया। आरसी होता है आईपी यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन चार्ट, जिसके अंदर आप लोगों को साइन करने पड़ते हैं। ये ऑफिशियली आप लोगों से साइन करवाए जाते हैं और ऑफलाइन के अंदर फिजिकल फॉर्मेट के अंदर आप लोगों से साइन करवाए जाते हैं। उन साइंस की फिर पूरी पीडीएफ बना के उन लोगों को भेजना पड़ता है आईपी यूनिवर्सिटी, मतलब कॉलेजेस आपसे साइन करवाते हैं और उसको फिर आईपी यूनिवर्सिटी भेजते हैं, जिसके बेसिस पे आप लोगों के एडमिट कार्ड्स बन के आते हैं। और उसी के अंदर अगर आप लोग साइन नहीं करते हो, जैसे कि मान लो मेरे को कोई बैक का एग्जाम देना था और मैंने उसको साइन नहीं किया, मैंने उस आरसी को साइन नहीं किया, मैंने पेमेंट नहीं करी, तो फिर क्या होगा, कॉलेज मेरे को क्या बोलते हैं साइन करवाएगा नहीं, या फिर कॉलेज ने मेरे को बताया और मैंने इग्नोर कर दिया, उस वजह से मैंने साइन नहीं किया, बट मैंने करंट सेमेस्टर की जो आरसी थी वो मैंने साइन कर दी। करंट सेमेस्टर के अंदर फिर भी आप लोगों को इतनी दिक्कत नहीं आती है। बैक वाले बच्चों को फीस पेमेंट करनी होती है, जो भी मतलब उन लोगों की एग्जाम्स की फीस है, री एग्जाम की फीस है, उनको वो देनी होती है और आरसी साइन करनी होती है। अगर उन्होंने आरसी साइन नहीं करी या फिर फीस नहीं दी, आप लोगों का जो फिर एडमिट कार्ड आएगा उसके अंदर आप लोगों का वो जो री का एग्जाम है उसका कोड आएगा ही नहीं, मतलब अभी आप लोग फिर री का एग्जाम नहीं दे पाओगे। तो आईपी यूनिवर्सिटी ने जो आरसी थी उसका डेट को एक्सटेंड कर दिया, उसकी डेट कर दी है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च तक कॉलेजेस को बोल दिया है कि कॉलेजेस ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को शाम को भेजेंगे। तो उससे पहले पहले अगर अभी तक आप लोगों ने या फिर आपके किसी दोस्त ने आरसी को साइन नहीं किया है, या फिर अभी आउट ऑफ दिल्ली बहुत सारे बच्चे होते हैं तो उस वजह से आरसी साइन नहीं करते हैं, तो अगर किसी ने नहीं करी है तो सबसे पहले तो आरसी को साइन करना है। और दूसरी चीज़ मेनली कॉलेज को अगर आप लोग कॉलेज विजिट नहीं कर सकते, आप साइन नहीं कर सकते, तो आप कॉलेज में फीस जरूर भेज दीजिए अपने, या फिर किसी के थ्रू फीस भिजवा दीजिए, ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिए, जैसा भी आपका कॉलेज का है। मेनली आप लोगों को फीस जरूर दे देनी है, फीस दे दोगे तो वो साइन वगैरह तो फिर भी इग्नोर कर ही देते हैं। ऐसी ही और अपडेट्स के लिए आप लोग मेरे चैनल को SBICRE कर सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।